नमस्कार, मैं हूं सुदीप राजपूत और आप देख रहे हैं News World India. आज हम फिर हाजिर हैं आपके लिए खेल का अड्डा में एशिया कप में अब तक बने कुछ ऐसे रिकॉर्ड को लेकर जिससे शायद आप लोग अनजान हो या हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोगों को पता हो। तो भैया चलिए शुरू करते हैं एशिया कप के इन रिकॉर्ड्स को जिन्हें जानकर चौंक जाएंगे, या फिर चाहे बात करें हम सहवाग की बॉलिंग की या विराट कोहली की बैटिंग की, बनाना आपके दिमाग में एक छोटा सा प्रश्नवाचक चिन्ह कि सहवाग तो धुआंधार बैटिंग करते थे, फिर वो कैसे बॉलिंग में आ गए। आप लोगों को पता है एशिया कप में भारतीय टीम सुपर फोर स्टेज में अपने अभियान का आगाज अपने चिर प्रतिद्वंदी pakistan के खिलाफ 10 सितंबर से करेगी। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम इंडिया ने नेपाल को 10 विकेट से हराकर सुपर फोर में जगह बनाई थी। अब बात करें एशिया कप के रिकॉर्ड की, तो एशिया कप के इतिहास में कुछ ऐसे रिकॉर्ड भी बने हैं जिसके बारे में काफ़ी फैंस को मालूम ही होगा। अब भारतीय टीम सुपर फोर में अपने अभियान का आगाज pakistan के खिलाफ मैच से करेगी। दोनों टीमें मौजूदा एशिया कप के दौरान ग्रुप स्टेज में भिड़ी थी। हर किसी को इंतजार रहता भारत pakistan के मैच का। तो ये आपको पता है कि ये मुकाबला बारिश के चलते धुल गया था, यानी कि इंद्रदेव खुश होकर इस बारिश को पूरी तरीके से अपने साथ बहा ले गए थे। वैसे तो वो मुकाबला बारिश के चलते बेनतीजा रहा। अब भैया क्या किया जाए, इंद्रदेव काफ़ी खुश हुए और बारिश हुई, बारिश के चलते वो खेल बह गया। चलिए अब बात करते हैं कि एशिया कप पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में खेला गया था। तब से लेकर अब तक कई रिकॉर्ड्स बन चुके हैं। कुछ ऐसे रिकॉर्ड भी बने जिसके बारे में काफ़ी सारे फैंस को मालूम नहीं होगा। आइए जानते हैं कि ऐसे रिकॉर्ड कौन हैं कि जो आप जानकर, जिन्हें आप जानकर चौंकेंगे। चलिए अब आपको बताते हैं जब बिना फाइनल खेले भारत चैंपियन बना था। वाकई में एशिया कप के पहले सीजन यानी कि उन्नीस सौ चौरासी में फाइनल मैच नहीं खेला गया था। उस साल का टूर्नामेंट राउंड रॉबिन के आधार पर खेला गया था, जिसमें प्रत्येक टीम को एक दूसरे से एक एक मैच खेलना था। सुनील गावस्कर की अगुवाई में भारतीय टीम ने अपने दोनों मैच जीत लिए, इसलिए वो चैंपियन रही थी। वहीं श्रीलंका की बात की जाए तो श्रीलंका ने दूसरा स्थान हासिल किया था। आपको ये भी बता दें कि अरशद आयूब भारतीय एकमात्र भारतीय गेंदबाज थे जो वनडे फॉर्मेट के एशिया कप में पांच विकेट ले सके। स्पिनर अरशद आयूब ने साल उन्नीस सौ अट्ठासी के एशिया कप में pakistan के खिलाफ इक्कीस रन देकर पांच विकेट लिए। आयूब के अलावा कोई भी भारतीय गेंदबाज आज तक पांच विकेट के आंकड़े को छू नहीं पाया। अब आपको लग रहा होगा कि अगले साल भुवनेश्वर कुमार ने तो पिछले साल अफगानिस्तान के खिलाफ पांच विकेट लिए, तो भैया वो जो भुवनेश्वर कुमार ने अफगानिस्तान के खिलाफ चार विकेट जरूर लिए, लेकिन वह टूर्नामेंट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में था। वहीं अगर बात की जाए महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर की, तो सचिन तेंदुलकर ने एशिया कप के वनडे फॉर्मेट में अपनी गेंदबाजी का जलवा बिखेरते हुए कुल सत्रह विकेट चटकाए। सचिन इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले लिस्ट में तेरहवें नंबर पर रहे। आप सोचिए कि सचिन का जब नाम दिमाग में आता है तो जो बैटिंग क्लास थी उनकी, चाहे कवर ड्राइव की बात कर लें, चाहे छोटे कद का वो सचिन जो बड़े बड़े सिक्स लगाता था, उन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया एशिया कप में। बैटिंग की बात करें तो सचिन नौ सौ इकहत्तर रनों के साथ एशिया कप के वनडे फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में तीसरे नंबर पर काबिज हैं। एशिया कप के एक मैच में सबसे ज़्यादा विकेट श्रीलंकाई स्पिनर अजंता मेंडिस ने लिए। अजंता मेंडिस का नाम हो सकता है कि आप लोगों में बहुत से लोग जानते हों। दाएं हाथ के श्रीलंकाई स्पिनर अजंता मेंडिस ने साल 2008 में भारत के खिलाफ फाइनल मुकाबले में तेरह रन देकर छह विकेट चटकाए। आप साफ तौर से कह सकते हैं कि तेरह रन देकर छह विकेट, इतनी घातक गेंदबाजी के दम पर श्रीलंका ने भारत को फाइनल मैच में सौ रनों से पराजित किया। चलिए अब बात करते हैं हम जब सहवाग ने बांग्लादेश का बैंड बजाया था। हाँ, वही वीरेंद्र सहवाग जो केवल चौके और छक्कों की बरसात के लिए जाने जाते थे, और वो ऐसा क्या करते हैं कि जो सहवाग खुद बांग्लादेश का बैंड बजाते हैं। सहवाग के नाम गेंदबाजी में ये एक खास रिकॉर्ड दर्ज है। साल 2010 में खेले गए एशिया कप में बांग्लादेश के खिलाफ सहवाग ने 2.5 ओवर में 6 रन देकर चार विकेट लिए थे। बताया था मैंने ना आपको कि बने रहिएगा, वो रिकॉर्ड आपको जरूर दिखाएंगे। यहाँ एशिया कप के एक पारी में किसी गेंदबाज का बेस्ट स्ट्राइक रेट है। एशिया कप में एक पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड आप लोगों के चहेते विराट कोहली के नाम दर्ज है, जो कि विराट कोहली समय एशिया कप में खेल भी रहे हैं। विराट कोहली ने साल 2012 में pakistan के खिलाफ 148 गेंदों में ताबड़तोड़ एक सौ तिरासी रनों की पारी खेली, जिसमें 22 चौके और एक छक्का शामिल था। आप लोगों को यह भी लग रहा हो कि 22 चौके एक छक्के, तो उस समय विराट कोहली नए नए भारतीय टीम में आए थे, तो वो ज़्यादा अपने कवर ड्राइव पर विश्वास करते थे, ज़्यादा ग्राउंडेड शॉट की विश्वास करते थे और उसमें वो विश्वास दिखाते थे। तभी देखिए 22 चौके और एक छक्के। जब cricket की बात होती है तो मन में एक सवाल जरूर होता है, क्या फाइनल में पहली बार भारत और pakistan की भिड़ंत होगी? जी हाँ, आपकी तरह मेरे भी मन में कई बार ये सवाल जरूर आता है कि एक बार, कम से कम एक बार जो अभी तक एशिया कप का इतिहास रहा है, उस एशिया कप में भारत और pakistan की फाइनल में भिड़ंत कभी नहीं हुई है। तो आपको बता दें कि सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि एशिया कप के पिछले चौदह सीजन में एक बार भी भारत और pakistan के बीच फाइनल मुकाबला नहीं खेला गया। इस बार फैंस को उम्मीद है कि इन दोनों टीमों के बीच फाइनल मुकाबला जरूर देखने को मिलेगा। यही नहीं, बांग्लादेश की टीम ने इस टूर्नामेंट में तेरह बार भाग लिया, लेकिन वह खिताब जीतने में नाकाम रही। फिलहाल ये जो एशिया कप चल रहा है, इसमें कई रिकॉर्ड भी बने, जैसे नेपाल की टीम ने 2018 में इनको अंतर्राष्ट्रीय cricket मैच खेलने का दर्जा प्राप्त होता है। उसके बाद सीधे 2023 में इनका भिड़ंत जो होता है वो भारत से होता है। इसके पहले जो नेपाल का cricket बोर्ड है उन्होंने भारत के जो BCCI इनका बोर्ड अपना, उनसे रिक्वेस्ट भी की थी कि एक बार नेपाल की टीम को भारत के साथ एक सीरीज कराई जाए, जिससे नेपाल की खिलाड़ियों का मनोविश्वास बढ़ेगा, आत्मबल बढ़ेगा, या वो कुछ जो सीनियर खिलाड़ी हैं उनसे कुछ सीख सकेंगे। और वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ LIKE, SHARE और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएं। फिर कल मिलेंगे आपसे हम एक अच्छी जानकारी लेकर, कुछ और रिकॉर्ड्स को लेकर जो आप लोगों तक पहुंचाएंगे। धन्यवाद।